Hey guys welcome back to my channel. So आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एंड्रॉयड के जो एमुलेटर होती है। तो क्या आपके एमुलेटर, जब आप अपने androidstudio में एमुलेटर में अपनी ऐप को रन करते हो तो वो हैंग होता है आपका एमुलेटर और प्रोसेसिंग में काफ़ी टाइम लग जाता है, आप, आपकी एप्लीकेशन इंस्टॉल होने में काफ़ी टाइम लग जाता है। तो ये काफ़ी सारी जो प्रॉब्लम होती है हमको वो एमुलेटर से रिगार्डिंग आती है कि हमको काफ़ी टाइम लग जाता है इंस्टॉलिंग में, या फिर जब ऐप इंस्टॉल हो जाती है तो उसको रन करने में भी वो बिल्कुल बिल्कुल स्लो स्लो चलता है, एज ए जैसे हमारा मोबाइल हैंग हो जाता है वैसे ही ये काम करता है। तो ये सारी जो प्रॉब्लम आती है हमको हमारे एमुलेटर के अंदर आती है। तो आज मैं आपको इसका सोल्यूशन बताऊंगा कि कैसे हमने एक, एक मैं आपको एमुलेटर बताऊंगा जिसके थ्रू आप बिल्कुल स्पीडी, जैसे हम अपने मोबाइल पे रन करते हैं बिल्कुल सिंपल वे में चलेगा वो। जैसे अभी, अभी हमारा एमुलेटर है तो इसमें क्या होगा कि ये हैंग होके चलता है, मतलब कि बहुत स्लो स्लो चलता है, क्योंकि इसकी स्पेस काफ़ी ज़्यादा है, ये काफ़ी ज़्यादा स्पेस ले जाता है। सिक्स टू एट जी बी तक इसकी स्पेस चली जाती है, ये ऑक्यूपाई करता है इतनी स्पेस। तो इसके कारण क्या होता है कि ये हैंग होने लग जाता है और बहुत स्लो स्लो चलती है हमारी ऐप इस एमुलेटर में। ठीक है फ्रेंड्स, तो मैं आपको आज एक सोल्यूशन बताने वाला हूँ जिससे हम क्या करेंगे कि एक एमुलेटर में हमारी ऐप बिल्कुल सिंपल वे में चलेगी, बिल्कुल क्वाइटली, बिल्कुल सिंपल चलेगी, मतलब कि फास्टली मोड में चलेगी। ठीक है, तो उसको क्या ऐसे करना है हमने, हम जाएंगे गूगल पे और यहाँ पे हम डाउनलोड करेंगे genymotion. आपने genymotion का नाम सुना होगा, अगर आप androidstudio के फील्ड से हो, java फील्ड से हो, तो आपने genymotion का नाम सुना होगा। ये एक तरह का एमुलेटर ही होता है, बट ये क्या होता है कि ये हमारे androidstudio के साथ कनेक्ट नहीं होता। ये जो एंड्रॉइड, ये एमुलेटर है ये हमारे androidstudio के साथ कनेक्टेड है, तो इसके कारण ये क्या करता है कि काफ़ी स्पेस ऑक्यूपाई कर लेता है और काफ़ी स्लो चलता है। बट हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम गूगल से क्या करेंगे, नवा डाउनलोड करेंगे genymotion, जो कि अलग प्लेटफॉर्म में चलेगा और ये क्वाइट फास्ट चलता है as compare to Android Studio के एमुलेटर से। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये genymotion का देखो फर्स्ट वाला लिंक है W W dot genymotion dot com, तो हम इसको करेंगे क्लिक और genymotion की साइट पे जाएंगे। तो ये आ गई है genymotion की साइट। ठीक है, तो Android as a service, Android virtual device for all your development and testing needs. ठीक है, तो आपको जो भी डेवलपमेंट करनी है, टेस्टिंग करनी है, तो आप एमुल-, इस एमुलेटर का यूज़ कर सकते हो और काफ़ी ये क्वाइट फास्ट भी चलता है। ठीक है, तो हम करेंगे डेस्कटॉप वर्जन या क्लाउड वर्जन, तो हमने करना है डेस्कटॉप वर्जन। ठीक है, तो डेस्कटॉप वर्जन पे मैंने क्लिक किया तो देखो यहाँ पे आ गया इसका size, download for window without virtual box, with virtual box. तो हम करेंगे विद वर्चुअल बॉक्स वाला, कि वर्चुअली, वर्चुअली जो है हमारा ये emulator run होएगा। ठीक है, तो ये मैं डाउनलोड फॉर विंडोज़ 147 MB का है, तो इसको मैं डाउनलोड कर देता हूँ। ठीक है, तो यही डाउनलोड करना आप। तो यहाँ पे देखो इसकी सिस्टम की रिक्वायरमेंट क्या क्या है।
यहाँ पे इसकी रिक्वायरमेंट है माइक्रोसॉफ्ट विंडो 8 में भी चलेगा 8.1 में चलेगा विंडो 10 में भी चलेगा और वहाँ पे सिर्फ 64 बिट वाला होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद आपका 400 सौ की इसकी स्पेस होती है, और ठीक है, और इसको चार जी बी रैम चाहिए होती है। चार, जिस पीसी में चार जी बी रैम है वहाँ पे ये सपोर्ट करेगा, ठीक है। और इसका वर्चुअल बॉक्स कितना, 6.1.14, तो ये इसका वर्चुअल बॉक्स है, ठीक है। तो ये जो एक तरह का ये एक वर्चुअल ही है, जैसे हमारा ये एमुलेटर androidstudio का, तो ऐसे ही ये genymotion का भी काम करता है। तो मैंने इसको ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है, तो मैं इसको करता हूँ इंस्टॉल। तो मैं आपको रन करके दिखाता हूँ कि कैसे ये वर्क करता है, ठीक है। तो अगर आप यही रख लोगे तो ये काफ़ी लाइट वेटेड है, और, और अगर आप अपनी एंड्रॉयड की androidstudio की जो ऐप है इसमें रन करोगे तो वो काफ़ी फास्ट चलेगा, क्योंकि ये लाइट वेटेड है, तो इतनी स्पेस नहीं ऑक्यूपाई करता ये, ठीक है। तो मैं यहाँ पे इसको इंस्टॉल कर रहा हूँ, ठीक है। इंस्टॉल करते हैं, फिर देखते हैं कि इसको मैं सी ड्राइव में इंस्टॉल कर लेता हूँ, ठीक है। तो ये हो रहा है इंस्टॉल, इसका पैकेज जो है वो सारा कुछ हो रही है, so it will take some time. तो यहाँ पे देखो ये वर्चुअल बॉक्स मेरा ऑल इंस्टॉल हो गया। तो फ्रेंड्स देखो ये अपना genymotion की जो सॉफ्टवेयर है ये ओपन कर लिया मैंने, ठीक है। तो ये बूटिंग हो रही है, तो ये एक तरह का वर्चुअल बॉक्स ही है जिसमें क्या करेगा, ये एक एमुलेटर बन के आएगा और यहाँ पे हम अपने androidstudio की एप्लीकेशन को यहाँ पे रन कर सकते हैं सिंपल वे में, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये काफ़ी लाइट वेटेड है, तो यहाँ पे आपको कुछ अलाउ करने के लिए आएगा तो आप येस कर देना, और इससे क्या होगा कि आपकी जो वर्चुअल बॉक्स है वो आपके लैपटॉप में इंस्टॉल हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये काफ़ी लाइट वेटेड है, तो काफ़ी फ़ायदा होएगा, काफ़ी स्मूथली चलेगा ये आपकी एप्लीकेशन को, ठीक है फ्रेंड्स। तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो वहाँ से आप डाउनलोड कर लेना और अपने सॉफ्टवेयर अपने androidstudio में आपको अपनी एप्लीकेशन को रन करके बताना। तो इसके बाद भी अगर आपको कोई दिक्कत आती है तो मेरे को प्लीज़ कमेंट ज़रूर कर देना, so that I can help you, ठीक है फ्रेंड्स। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, so till then take care, thank you so much.